और अब बात मौसम की। चक्रवाती तंत्र के साथ प्रदेश से होकर गुजर रहे पश्चिमी विक्षोभ ने लोगों की दिनचर्या बदल दी है। दिन की शुरुआत घने कोहरे और ठिठुरन से हो रही है। वहीं दिन और रात के पारे में उतार चढ़ाव ने सर्दी बढ़ा दी है। प्रदेश के कई जिलों में आज भी घना कोहरा कोहरा छाया रहा। खेत खलिहानों में उसकी बूंदें मोती की तरह जमी नजर आई। मौसम विभाग ने आगामी दिनों में मौसम सर्द रहने और पारे में उतार चढ़ाव बने रहने का पूर्वानुमान जताया है। इधर बीती रात शेखावाटी अंचल में फिर से पारा लुढ़क गया। मैदानी इलाकों में सीकर 9.5 डिग्री सेल्सियस तापमान के साथ सबसे सर्द रहा। बीती रात जिले में करीब ढाई डिग्री तक पारे में गिरावट दर्ज की गई। फतेहपुर कस्बे में भी पारा 10.6 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। दूसरी तरफ हाड़ौती और मारवाड़ क्षेत्र में पारे का मिजाज गर्म रहा। बारांता में 18.7 और कोटा में न्यूनतम तापमान 16.6 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड हुआ। फलौदी में 16.4 और डबोक में पारा 16.8 डिग्री रहा। वहीं धौलपुर में 16.6, जोधपुर में 15.9, डूंगरपुर में 19.5 और करौली में रात का पारा 15.4 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। वहीं दूसरी ओर जयपुर समेत हनुमानगढ़, श्रीगंगानगर जिलों में आज तड़के से सूर्योदय तक घना कोहरा छाया रहा। हवा की थमी रफ्तार और नमी घटने से बीती रात पारे में उछाल दर्ज किया गया। जयपुर में बीती रात पारा 16.1 डिग्री रहा। वहीं श्रीगंगानगर में पारा 11.7 डिग्री रहा।